हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज मैं शेयर कर रही हूं आपके साथ बहुत ही डिलीशियस सुकून देने वाली ठंडी रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लोगे तो बार बार खाओगे और मार्केट के दही बड़े तो खाना बिल्कुल ही भूल जाओगे। गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है, खासतौर से रमज़ान में आप इसको बनाना। ये बहुत ही सॉफ्ट है, एकदम रुई की तरह से। तो ये धमाकेदार रेसिपी ट्राई जरूर करना। चलिए इसको बनाना सीख लेते हैं। बहुत ही soft dahi vada बनाने के लिए हमें चाहिए उड़द की दाल। ये मैंने तकरीबन एक पाव उड़द की दाल ली है। इसे मैंने तीन चार घंटा पहले सोक कर दिया था। बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाती है, तब आपको इसको ग्राइंड करना है। ये देखें, इस तरह से हमें इसको ग्राइंड करना है। बिल्कुल फाइन आपको दाल पीसनी है। तो दाल को पीसना कैसे है ये देख लीजिए, बिल्कुल क्रीम की तरह से आपको बनाना है। यहाँ पर आपको लेना है एक जार और इसमें ऐड करनी है दाल। ग्राइंड करने से पहले इसमें हम पानी शामिल करेंगे। आपको इसमें आधा से पौन कप पानी ऐड करना है और इसको फिर ग्राइंड करना है। जार को हम बिल्कुल ऊपर तक नहीं भरेंगे, थोड़ा सा हम इसको खाली छोड़ेंगे, गुंजाइश रहे जिससे दाल इसमें अच्छे से घूम जाए और बिल्कुल फाइन पेस्ट बन जाए। ये देखें, दाल मैंने ग्राइंड कर ली है, बिल्कुल फाइन पेस्ट ये बन गया है, बिल्कुल क्रीम की तरह से। इस तरह से आपको दाल का पेस्ट बना लेना है। जितना फाइन आप इसको ग्राइंड करेंगे उतने अच्छे आपके दही बड़े बनेंगे। तो यहाँ सारी ही दाल आप जब ग्राइंड कर लें तो फिर इसको आपको फेंटना है। अब इसे हमें फेंटना कैसे है ये देख लीजिए। इसे हमें एक ही साइड फेंटना है, यानी इसे हम क्लॉकवाइज फेंटेंगे, यानी फेंटते हुए इसकी डायरेक्शन हमें एक ही रखनी है। जिस भी डायरेक्शन में आप इसको फेंट रहे हो उसी डायरेक्शन में आप इसको फेंटना। ऐसा करने से इसके अंदर हवा चली जाती है, जिससे हमारा ये पेस्ट बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है, लाइट हो जाता है। और आपको ये कंटिन्यू 20 मिनट तक फेंटना है। ये मेहनत का काम है, लेकिन दही वड़ा फिर आपका बहुत ही परफेक्ट बनेगा, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा रुई की तरह से। वो बर्तन मुझे छोटा पड़ रहा था तो ये मैंने बदल लिया है। अब इसमें मैं इसको अच्छे से फेंट लूंगी। फेंटने के बाद इसे हमें 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट भी कराना है, तब हम इसके बड़े बनाएंगे। लेकिन आपको बस ध्यान रखना है, अपनी डायरेक्शन बिल्कुल भी चेंज नहीं करनी है, एक ही डायरेक्शन रखनी है। जिस भी डायरेक्शन में आप अपना हाथ घुमा रहे हो उसी तरह से बस घुमाते रहना। बस फिर ये पेस्ट आपका तैयार हो जाएगा। 15 मिनट के लिए आप इसको सिर्फ रेस्ट करा देना। अब देखिए, मैंने ये पानी लिया है, इसमें मैं ये पेस्ट डालूंगी और देखें ये किस तरह से फ्लोट कर रहा है। तो क्योंकि ये बिल्कुल लाइट पेस्ट है इसीलिए ये फ्लोट कर रहा है। तो इस तरह से आप इनको चेक कर लेना। अब हमें इनको फ्राई करना है। तो सबसे पहले ऑयल गर्म करना है। हाई फ्लेम पर आप पहले तो ऑयल को गर्म कर लेना और फिर गैस बंद कर देना। गैस बंद करके ऑयल का टेम्परेचर थोड़ा कम करना और फिर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर बड़ों को फ्राई कर लेना। इनको फ्राई करते हुए गैस की आंच बिल्कुल धीमी रखनी है, कम आंच पर आपको इनको फ्राई करना है। देखिए, मैं जो ऑयल में इनको डाल रही हूँ, ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल कम है, तो इसी तरह का आपको टेम्परेचर रखना है ऑयल का। ज़्यादा कर दोगे तो फिर इनका कलर बहुत जल्दी डार्क हो जाएगा और अंदर से ये कच्चे रहेंगे। तो कुछ टाइम हम इनको एक साइड से पकाएंगे और फिर हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। तो साइड चेंज करने के लिए आप थोड़ा छोटा स्पून लेना और इससे इनकी साइड चेंज कर देना। तो यहाँ पर साइड हम इनकी चेंज कर देंगे और फिर इनको हम अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे।
साइज में भी ये पहले से डबल हो गए हैं, कढ़ाई पूरी तरह से भर गई है। तो अभी ये बड़े हमारे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, कलर इनका चेंज हो गया है, तो इतना ही हमें इनको फ्राई करना है। अभी इनको हम निकाल लेंगे। इनको फ्राई होने में वैसे टाइम काफ़ी लगता है क्योंकि हम इनको स्लो फ्लेम पर फ्राई करते हैं। ये देखें बिल्कुल ऐसे ही बनेंगे अगर आप मेरी रेसिपी देखकर बनाओगे। चलिए अब मैंने एक बैच फ्राई कर लिया है, अब इसी तरह से मैं ये दूसरा बैच भी फ्राई कर लूँगी। तो ये बैच भी हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है, यही कलर हमें चाहिए था। ये हम निकाल लेते हैं। और जी ये देखें इनका साइज कितना डबल है और सॉफ्ट भी देखें, सॉफ्ट कितने ज़्यादा हैं ये। तो इनको हम हल्का सा ठंडा करेंगे और फिर सीधा पहुंचा देंगे इनको पानी में। ये पानी बिल्कुल नॉर्मल है, मैंने इसमें बस थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड किया था। तो इनको हम पानी में डाल देंगे और अच्छे से इनको डिप कर देंगे। एक घंटे के लिए रखेंगे, फिर ये बड़े हमारे बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। ये हमारा दूसरा वाला बैच है और ये देखें पहला वाला बैच हमारा ये है, ये मैंने पहले ही पानी में डाल दिए थे, तो ये बिल्कुल तैयार हैं। अब इनकी हमें दही तैयार करनी है। तो दही मैंने ये वन के जी ली है और एकदम से गाढ़ी दही है ये। इसमें मैंने थोड़ी सी चीनी मिला दी थी तो ये थोड़ा मीठी हो गई है। इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा भुना हुआ पिसा हुआ ज़ीरा और थोड़ा सा ऐड किया है काला नमक। इनको हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। अभी ये दही हमारी तैयार हो गई है। इधर देखें हमारे ये बड़े बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इनको अब हम पानी में से निकाल लेंगे। तो पानी इनका हमें निचोड़ देना है। ये देखें इस तरह से करते हुए आप इनको निचोड़ देना। तो यहाँ पर साइज देखें आप, मेरा तो पूरा हाथ ही भर रहा है इनसे। ये देखें इस तरह से निचोड़ लेना है इनको और यहाँ से निकाल कर इनको डाल देना है दही में। तो यहाँ बस दही में डालकर इनको हमें दही में अच्छे से डिप कर देना है। और अभी हमारे जो बड़े हैं तैयार हो गए हैं। थोड़ा सा मैंने ये ज़ीरा पाउडर और डाल दिया है इन पर। अब इनको हमें टेस्ट और करना है, ये बने कैसे हैं। तो यहाँ पर मैंने ये निकाल लिया है। इस पर मैं डालूंगी थोड़ी सी इमली की खट्टी मीठी चटनी। ये रेसिपी अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। थोड़ी सी हरी चटनी मैं डाल रही हूँ इस पर ये। अब ये थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और ये थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ इस पर मसाला। और ये देखें मक्खन की तरह बिल्कुल सॉफ्ट है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो कब आप इसको ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट में बताना। मैं आपसे जल्द मिलूंगी एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।